नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का exam Guru tips and tricks में। ये है वीडियो नंबर फाइव पार्ट फाइव। हम लोग कर रहे हैं रुक्मणी पब्लिकेशन का बत्तीस सौ का प्रीवियस ईयर सॉल्व पेपर का सेट। दोस्तों इस वीडियो में, इस पार्ट फाइव में हम लोग प्रश्न संख्या इक्यासी से सौ तक कवर करेंगे। फाइन। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि अगर आप इस बुक को सॉल्व करेंगे तो आपके एनटीपीसी एग्जाम हो, चाहे ग्रुप डी एग्जाम हो, किसी भी एग्जाम में क्वेश्चंस नहीं फंसेंगे, क्योंकि घूम फिर के वही क्वेश्चन आता है जो प्रीवियस ईयर में पूछा गया है। तो आपके सामने जब अभी क्वेश्चंस आएंगे, आपको वीडियो को पॉज करना है, फिर खुद से करना है, फिर मेरा तरीका देखना है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अप्रोच करना है। इसी तरीके से पूरा का पूरा सेट चलेगा और इस सेट से, इस तरीके से आपकी एक अच्छी और डेडिकेटेड तैयारी होगी। ठीक है, तो बढ़ते हैं हम अपने क्वेश्चंस की तरफ। आज का पहला क्वेश्चन, एक कक्षा में दोस्तों अभी जो तीन क्वेश्चन है इक्यासी, बयासी, तिरासी, ये प्रीवियस वीडियो में हो चुके हैं। कुछ इश्यूज के कारण, टाइपिंग इश्यूज के कारण ये इधर उधर हो रहे थे, तो मैंने इस वीडियो में इक्यासी से सौ किया है। तीन क्वेश्चन प्रीवियस के हैं। ठीक है, चलिए। सो एक कक्षा में सत्ताईस विद्यार्थियों की आयु का औसत बाईस है। यदि इसमें अध्यापक की आयु भी शामिल कर लिया जाता है तो औसत एक बढ़ जाता है। तो अध्यापक की आयु याद कीजिए। तो पहले सत्ताईस विद्यार्थी थे, उनका औसत था बाईस। अब क्या हो गया, अध्यापक शामिल हो गया तो अब सत्ताईस से कितने लोग हो जाएंगे, अट्ठाईस, और उनकी एवरेज क्या हो जा रहा है, एक बढ़ जाएगा, मतलब बाईस हो जाएगा तेईस। तो बोल रहा है अध्यापक की आयु, अध्यापक की आयु के कारण ही तो ये बाईस से तेईस हो गया। और जब मैंने एक जन को क्या किया, इंक्लूड किया, तो मुझे इनकी आयु निकालने के लिए क्या करना होगा, अट्ठाईस मल्टीप्लाई बाई तेईस और इसको माइनस करना होगा सत्ताईस मल्टीप्लाई बाईस से, है ना, फाइन ना। तो यहां देखिए ये क्या हुआ, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, मतलब आखिरी में आएगा फोर, ध्यान से देखिएगा यहां पे आएगा फोर, और सेवन टू जा फोर्टीन, मतलब यहां पे भी आएगा फोर। मतलब अगर मैं माइनस करूंगा, ठीक है, पूरा करने की कोई जरूरत नहीं है, देखिए माइनस करूंगा तो मुझे समझ में आ जाएगा यूनिट डिजिट में आएगा जीरो, सिर्फ एक ही ऑप्शन में यूनिट डिजिट में जीरो है। देखिए ऑप्शन नंबर सी, यही आंसर लगाओ, आगे बढ़ो, कोई सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अंकित मूल्य पर बीस परसेंट की छूट देने के पश्चात किशोर बारह परसेंट का लाभ कमाता है। अंकित मूल्य पर, अंकित मूल्य किराए मूल्य से कितना प्रतिशत अधिक है?
अंकित मूल, सपोज अंकित मूल मतलब मार्क्ड प्राइस सपोज क्या है, 100 है। दोस्तों बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि इंग्लिश में क्वेश्चंस नहीं हो रहे हैं। देखिए इंग्लिश में क्वेश्चंस थोड़ा टाइप होना थोड़ा सा दिक्कत वाला है, इशू वाला है। तो देखिए मैं अपने तरफ से 100% दे रहा हूं। मैं आप लोगों को अगर कोई दिक्कत हो रही है तो देखिए मैं ये मार्क प्राइस, मैं हिंदी में भी इंग्लिश में भी तो बताता हुआ चलता हूँ ना, ऐसा तो है नहीं कि मैं पूरा ही हिंदी में चलता हूँ, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। मैं भी इंग्लिश बैकग्राउंड से ही हूँ, ठीक है। लेकिन देखिए हिंदी और इंग्लिश दोनों को ही देख के चलना पड़ेगा। इंग्लिश थोड़ा टाइपिंग में इश्यूज आ रहे हैं तो मैं क्या कर रहा हूँ, हिंदी को भी मैं देखिए इंग्लिश में ट्रांसलेट करके बताने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। सो मार्क्ड प्राइस अगर 100 हुआ तो डिस्काउंट वाला प्राइस कितना होगा, 20% की छूट, मतलब 80 हो जाएगा, है ना। और क्या बोल रहा है, छूट देने के पश्चात उसको क्या हो रहा है, 12% का क्या हो रहा है, लाभ कमाता है। मतलब ये 80 में अगर बेच रहा है तो उसको क्या हो रहा है, 112 पर, मतलब 112% का उसको किसका, 112% ऑफ what, cost price, उसकी खरीदी हुई मूल्य पर उसको मिल रहा है। इसका मतलब अगर 112 की वैल्यू क्या है, 80 है, तो मैं निकाल सकता हूं 100 की वैल्यू। 100 की वैल्यू क्या होगी, कॉस्ट प्राइस होगी, उसकी किराया मूल्य होगी। तो 80 डिवाइडेड बाई 112 मल्टीप्लाई बाई 100, तो देखिए किससे जाता है, ये होगा कितना 56, ये होगा 50, ये होगा कितना 28, ये होगा कितना 40, ये होगा 20, ये होगा 14, ये होगा 7, ये होगा 10, मतलब 500 बटे सात जो होगा वो क्या होगा, कॉस्ट प्राइस। तो यहाँ लिखता हूँ कॉस्ट प्राइस कितना है, 500 बटे सात, ठीक है। और बोल रहा है अंकित मूल्य किराए मूल्य से कितना अधिक है, ये क्या हो गया, ये हो गया क्या, किराए मूल्य, कॉस्ट प्राइस। अच्छा अंकित मूल्य मतलब मार्क्ड प्राइस कितना है, 100 है। तो आइए 500 बटे सात और 100, तो 100 को ऊपर से मल्टीप्लाई कर दूं, मतलब यहाँ पे भी 100 से, सॉरी 7 से मल्टीप्लाई कर दूं और यहाँ पर भी 7 से मल्टीप्लाई कर दूं, तो क्या हो जाएगा, 7 से 7 इधर तो कैंसिल हो जाएगा, लेकिन इस हो जाएगा 700, मतलब 500 इस टू सात सौ। तो बोल रहा है अंकित मूल्य कितना ज्यादा है, मार्क्ड प्राइस कितना ज्यादा है, किससे, किराए मूल्य से कितना ज्यादा है, 200, किससे, 500 से। इसका मतलब परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए इसका मतलब 40% इंक्रीज्ड है। तो कितने प्रतिशत अधिक है, 40%, 40%। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो sine square 30 degree cos square 45 degree plus 4 tan square 30 degree plus half sine square 90 degree minus 2 cos square 90 degree plus 1 upon 24 का मान ज्ञात करें। कुछ नहीं है, आपको साइन 30 कॉस 45 इनके स्क्वायर्स की वैल्यू पुट करनी है, बाकी कुछ भी नहीं है। आइए तो चालू करते हैं। साइन स्क्वायर 30 मतलब 1 by four multiply by cos square 45 मतलब one by one by root two का स्क्वायर मतलब 1 बाई टू ठीक है, plus four into tan square thirty मतलब क्या होता है वन बाई थ्री, कि वन बाई रूट टू उसका होता है one by three, one by root three का थ्री, और आ, क्या होगा plus one by two sine square ninety मतलब वन, है ना। अच्छा minus two into cos square zero हो गया ये तो, है ना, जीरो का square zero plus one one point twenty four, तो इतनी की जो वैल्यू है ये तो हो गई भैया क्या जीरो। इसका मतलब ये हो गया वन बटे eight plus four by three plus one by two and plus one upon twenty four, taking L L C M twenty four, तो हो गया आठ तो तीन और ये हो गया आठ, है ना, ये तीन से आठ गया मतलब बत्तीस, और ये हो गया दो मतलब बारह, और ये हो गया कितना एक, है ना, ठीक है। तो प्लस करते हैं तो ये हो गया कितना चार, चार और ये हो गया क्या सोलह, सोलह बत्तीस और सोलह मतलब आठ, forty eight, forty eight divided by twenty four which is equal to how much two, option number C. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सरल करें, eighty one x square minus forty nine y square divided by nine x plus seven y. आप यहाँ गौर से देखिएगा, अगर न्यूमरेटर को क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं, नाइन एक्स का whole square minus seven y का होल स्क्वायर लिख सकता हूं ना। तो जब मैं स्क्वायर को ऐसे तोड़ूंगा, इसमें लाऊंगा तो हो जाएगा एट्टी वन एक्स स्क्वायर और माइनस फोर्टी नाइन वाई स्क्वायर, है ना, वही कहानी है। और नीचे लिखूं seven x plus sorry nine x plus seven y. आपको एक आइडेंटिटी पता है, a square minus b square is equal to a plus b और ए माइनस बी, है ना, मल्टीप्लाई में, है ना। तो वही सेम चीज लिखने वाला हूं। तो यहां ध्यान से देखिए, so nine x plus seven y और दूसरे ब्रैकेट में nine x minus seven y और नीचे क्या है nine x plus seven y, plus से प्लस गया, बचा क्या, यही वाली कहानी। So nine x minus seven y, option number B. बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, सात मैचों में दो बल्लेबाजों द्वारा बनाए गए रन नीचे दिए गए हैं, तो किस बल्लेबाज का औसत बेहतर है। बल्लेबाज ए की कहानी दी गई है, ये match number one two three four five six seven, ठीक है। तो सात मैचों में ये बनाया है, बल्लेबाज दो तीस बाईस ninety one seventy six eighty four eleven and seven बनाया है सात मैचों में अलग अलग। तो बोल रहा है किस बल्लेबाज का औसत बेहतर है। तो बेहतर के लिए क्या करना पड़ेगा, बल्लेबाज एक के पूरा जोड़ लो और डिवाइड बाय सात कर दो, बल्लेबाज टू का पूरा जोड़ लो डिवाइड बाय सात कर दो, जिसका एवरेज ज्यादा आएगा वो बेहतर होगा, है ना। तो आइए, तो पहले वाले को प्लस करूंगा जब, ठीक है, मैं सीधे डायरेक्ट लिख देता हूं, पहले वाले को प्लस करूंगा तो ये आ जाएगा 275 और किससे डिवाइड करना है, सात से, सो आ जाएगा thirty nine point thirty nine point three, ठीक है। दूसरा देख लेते हैं, तीस, ये फिफ्टी टू और ये इन सबको जब मैं प्लस करूंगा इन सबको जब मैं प्लस करूंगा तो आ जाएगा 321 और डिवाइड बाय 7 करूंगा तो आ जाएगा forty five point nine, forty five point nine. तो किसकी औसत ज्यादा हुआ? बल्लेबाज दो का, एक ही ऑप्शन है, देखिए ना, ऑप्शन नंबर डी। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अजहर एक यात्रा 10 घंटे में पूरी कर सकता है। वह आधी यात्रा 21 किलोमीटर प्रति घंटे की से तय करता है और बाकी बची हुई यात्रा 24 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तय करता है। तो यहां होगा तो तय की गई दूरी कितनी किलोमीटर है? ध्यान से देखिएगा। सपोज यहां से लेके यहां तक तय की गई दूरी है, exam Guru tips and tricks channel का सपोज दूरी है ई, ठीक, E for exam Guru tips and tricks, ठीक। अच्छा, अब मुझे पता है क्या 10 घंटे में दूरी की गई है, 10 घंटे में जो दूरी है उसको तय किया गया है। तो घंटे मतलब टाइम, घंटे मतलब क्या, टाइम, और टाइम इज इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। इसका मतलब डिस्टेंस आधा डिस्टेंस ई, समझना ध्यान से, आधी यात्रा मतलब आधा डिस्टेंस 21 से चला है, 21 किलोमीटर पर आवर, और आधा जो रास्ता है, आधी जो यात्रा है वो किससे से चला है, 24 किलोमीटर पर आवर से। समझ में आई कहानी? सो, पूरा मैंने क्या माना है, ई। सो ई बटे टू जो चला है वो किससे चला है, स्पीड ऑफ 21 किलोमीटर पर आवर, और plus E of two, E divided by two, ये किससे चला है, ये चला है आपकी 24 किलोमीटर पर आवर। और जब ऐसे चला है तो पूरी घंटे, पूरी यात्रा कितने घंटे में तय हुई है, 10 घंटे में, है ना। सो 2 को मैं नीचे ला सकता हूं ना, सो मैं लाइए इस 2 को मैं नीचे ला देता हूं, है ना। रब क्यों नहीं हो रहा, वन सेकेंड, एक सेकेंड होल्ड करिएगा, रब काम नहीं कर रहा है, चलिए कोई बात नहीं। सो ई बटे twenty one multiply by two plus E बटे twenty four multiply by two which is equal to how much, ten, है ना। सो आइए मुझे पता करना है क्या पूरी दूरी कितनी है, ई है, ई की वैल्यू पता करनी है। सो ई बटे बयालीस प्लस ई बटे अड़तालीस इज इक्वल टू दस। अच्छा, बयालीस और अड़तालीस का एलसीएम कैसे निकालूंगा, देखिए तो ये क्या होता है, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, और ये क्या होता है सिक्स एट ज़ा सिक्स सिक्स कॉमन है, एक बार ले लेंगे तो एलसीएम क्या जाएगा six into seven into eight, है ना। तो कितना हो जाएगा six into seven into eight, इसका मतलब एलसीएम आपका हो जाएगा थ्री हंड्रेड एंड थर्टी सिक्स। सो अगर थ्री हंड्रेड एंड थर्टी सिक्स यहाँ यहाँ लिखा जाए, एक बार फिर से देख लेते हैं, अगर इरेजर काम कर रहा है तो बहुत अच्छी बात है।
इरेजर काम नहीं कर रहा है, आई थिंक वो स्लाइड्स हम पीछे गए थे इसलिए काम नहीं कर रहा है। चलिए कोई बात नहीं। सो 336 ये आ गया एलसीएम, तो 336 और 42 से गया, सो कितना हुआ, ये हो जाएगा आपका 8e और यहां आ जाएगा क्या 7e which is equal to 10। इसका मतलब मैं लिख लूं 15e is equal to 3360 और ई की वैल्यू क्या हो जाएगी, ई की वैल्यू हो जाएगी आपकी कितनी, 224 किलोमीटर। ऑप्शन नंबर सी। कहानी समझ में आ गई आपको? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। अच्छा पहले मैं देख लूं इरेजर काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। बिल्कुल कर रहा है, वाली स्लाइड्स में इशू था। चलिए, एक कैंप में 180 विद्यार्थियों के पास 20 दिनों के लिए राशन है। ओके, यदि राशन 25 दिनों तक चलाना है तो कितने विद्यार्थियों को कैंप छोड़कर चले जाना चाहिए? अच्छा, तो अस्सी, 180 विद्यार्थियों के लिए 20 दिन के लिए राशन है, तो टोटल राशन, टोटल राशन बराबर total ration, total ration, total ration बराबर टोटल राशन। तो टोटल राशन क्या है, 180 बटे 20। और यहां पे क्या करना है, 25 दिनों तक चलाना है। तो सपोज स्टूडेंट है एक्स और टोटल कितने चल, दिन चलाना है, 25 दिनों तक चलाना है। एक्स की वैल्यू निकाल लो, 180 मल्टीप्लाई बाई 20 डिवाइड बाई 25, 5 से गया 5 बार, 5 से गया 4 बार, ये कितने जाएगा 3 बार 6, मतलब आ, कितना 3 6 36, छत्तीस इंटू चार, चार छह चौबीस, दो, दो बारह चार चौदह, मतलब 144 लोगों को होना होगा तभी 25 दिन तक वो चलेगा। इसका मतलब पहले 180 थे, अभी एक सौ अस्सी चवा-, एक सौ चवालीस को चलाना है, इसका मतलब 6 और 30 मतलब 36, 36 लोगों को कैंप से छोड़ के जाना होगा। ऑप्शन नंबर ए। वह छोटी से छोटी संख्या जिसको 15 और 14 के वर्गों के योग में जोड़े जाना चाहिए ताकि परिणाम स्वरूप प्राप्त अंक एक पूर्ण वर्ग हो सके। मतलब 15 का स्क्वायर प्लस 14 का स्क्वायर में क्या जोड़ूं जिससे यहां पे जो नंबर आए वो एक खुद एक नंबर, वो क्या हो, स्क्वायर नंबर हो। 15 का स्क्वायर क्या होता है 225, 14 का स्क्वायर 186। ओके, कितना हुआ ये 1 और ये क्या हुआ 11 12 और ये क्या हुआ 1, मतलब चार, फोर, फोर हंड्रेड ट्वेंटी वन। अच्छा, 421 के सबसे नियरेस्ट, सबसे पास में कौन सा नंबर है जिसका स्क्वायर इसके पास में होगा? देखिए 20 का स्क्वायर होता है 400 और 21 का स्क्वायर होता है क्या 441, मतलब नियरेस्ट तो यही है। मतलब मुझे यहां से यहां तक पहुंचाने में कितना जोड़ना पड़ेगा, प्लस 20। Option number B. Next question, एक त्रिभुज, ये त्रिभुज नहीं है, इन दोनों जगह में होगा आयत।
इंग्लिश में बोले तो रेक्टेंगल। एक आयत का परिमाप 28 सेंटीमीटर है, कितना? 28 सेंटीमीटर। यदि लंबाई और चौड़ाई की पांच बटे दो गुना है, पांच बटे दो गुना, यदि लंबाई कॉमा लंबाई चौड़ाई की पांच बटे दो गुना है तो आयत की लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करें। देखिए बोल रहा है यदि लंबाई कितनी है, पांच है, और चौड़ाई क्या है, दो गुनी, तभी तो हो रहा है ना, लंबाई चौड़ाई की कितनी है, पांच बटे दो गुनी, हो गई कहानी। तो अगर यहाँ पे फाइव ई एक्स ले लूं ना, क्योंकि ये रेशियोज में, ठीक है, तो ये जो है इसका परिमाप क्या बोला है, अट्ठाईस सेंटीमीटर। चलिए दौड़ते हैं, तो ये हो गया दस और ये हो गया चौदह, मतलब चौदह एक्स इज इक्वल टू अट्ठाईस, अट्ठाईस, तो एक्स की वैल्यू दो। इसका मतलब यहां पे उसकी जो लंबाई होगी वो कितनी होगी, दस, और चौड़ाई जो होगी वो कितनी होगी, चार। तो बोल रहा है लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करें, क्या होगा, दस और चार, ऑप्शन नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। गीता का वजन 11.235 केजी है, किलोग्राम है। उसकी बहन का वजन उसके वजन का एक बटे चार गुना है, दोनों का कुल वजन। देखिए इसका एक बटे चार गुना कौन है, उसकी बहन है, और ये अगर 11.235 है तो ये खुद खुद की कितनी गुनी है, एक गुनी है, मतलब ये खुद की हो गई एक गुनी, और इसकी बहन कितनी है, 1.4 गुनी। इसका मतलब टोटल कितना हो गया, 2.4 गुना। किसका, दोनों का कुल वजन पूछा ना, किसका, 11.235 का। फाइन। जब कैलकुलेशन करूंगा यह जगह छब्बीस दशमलव नौ छह चार के जी, ऑप्शन नंबर डी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मजा आ जाएगा, देखिएगा। निम्न जानकारी के अध्ययन कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। नब्बे विद्यार्थियों की कक्षा में अस्सी विद्यार्थी बर्गर और पिज्जा पसंद करते हैं, ठीक है, 62 बर्गर और 56 पिज्जा पसंद करते हैं, ठीक है। कितने विद्यार्थी बर्गर और पिज्जा दोनों पसंद करते हैं? अब देखिएगा, ये मैं बना लूं एक वेन डायग्राम, ठीक है, ये बना लूं क्या, एक वेन डायग्राम। अब देखिएगा, अगर मैं इधर इसको ले लूं, अगर मैं इसको ले लूं बर्गर, बर्गर और इसको ले लूं पिज्जा, ठीक है, पिज्जा, ठीक है, तो नब्बे स्टूडेंट है, नब्बे में से अस्सी विद्यार्थी क्या बर्गर और पिज्जा पसंद करते हैं। बर्गर और पिज्जा पसंद करने वाले कितने लोग हैं, अस्सी लोग हैं, और सिर्फ बर्गर करने वाले सिक्सटी टू, सिर्फ बर्गर नहीं, सिर्फ नहीं बोला है, बर्गर का पसंद करने वाले सिक्सटी टू और पिज्जा पसंद करने वाले फिफ्टी सिक्स। इसका मतलब कितने विद्यार्थी बर्गर और पिज्जा दोनों, मैंने आपको बताया था जब भी बोले दोनों का केस, दोनों का केस आपको क्या करना है, इनको तो जोड़ना ही है, 62 प्लस 56, और उससे क्या करना है, जो पसंद करते हैं, जो टोटल दिया गया 80, इसको क्या कर देना, माइनस कर देना है। आपके पास आ जाएगा जो दोनों पसंद करने वाले हैं। समझ में आई कहानी? तो क्या हो जाएगी कहानी, कहानी आपकी हो जाएगी आ, ये हो गई 8, और 8 से 0 क्या मतलब आखिरी वाले 8 कौन सा है, दो ऑप्शन है, 18 और 38। 18 तो बहुत कम हो जाएगा, 38 is the right answer, 38। इसका मतलब दोनों पसंद करने वाले कितने होंगे, 38। ठीक है। अच्छा, अब बर्गर पसंद करने वाले कितने थे, 62, और पिज्जा पसंद करने वाले कितने थे, 56। ठीक है, तो अब अब ये बताइए सिर्फ बर्गर पसंद करने वाले कितने हैं? अगर यहां पे इन यहां और यहां को जोड़ के अगर 62 होता तो ये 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 कितना होना चाहिए? इसका मतलब आ, 62 में से 38 माइनस कर दो तो 2 और 4 और यहां पे आया 2 तो 24। सो सिर्फ बर्गर पसंद करने वाले 24 और सिर्फ पिज्जा पसंद करने वाले आ, 56 से क्या करूं, 38 माइनस कर दूं। इसका मतलब कितना हुआ, 2 और 8 और ये क्या हुआ, एक आया 18। तो सिर्फ पिज्जा पसंद करने वाले 18। ये मान गया मेरा वेन डायग्राम। देखते हैं आगे क्वेश्चंस के लिए क्या जरूरत है। हाँ, तो बोल रहे कितने विद्यार्थी बर्गर पसंद नहीं करते। अच्छा, बर्गर पसंद नहीं करते, कितने विद्यार्थी बर्गर पसंद नहीं करते, ठीक है, यहां देखिएगा, बर्गर पसंद करने वाले, बर्गर पसंद करने वाले कितने लोग हैं? एक ये 24 है जो बर्गर पसंद करता है और एक 38 है जो बर्गर पसंद करता है और पिज्जा भी पसंद करता है, तो बर्गर तो पसंद करेगा ही करेगा। 24 प्लस 38 है और टोटल कितने स्टूडेंट है, 90। सो 90 में से अगर मैं माइनस कर दूं 24 प्लस 38 तो मेरा आंसर आ जाएगा कि कितने बर्गर पसंद नहीं करते हैं। ठीक है, तो 90 माइनस ये कितना हो जाएगा, चार और कितना हो जाएगा ये 12, हाँ 8 4 12 और ये होगा 3, तीन तीन सिक्सटी टू, तो कितना हो जाएगा 30, 28। 28 ऐसे लोग हैं जो बर्गर पसंद नहीं करते। ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बोले कितने विद्यार्थी बर्गर और पिज्जा दोनों पसंद नहीं करते हैं। अच्छा, दोनों पसंद नहीं करते हैं। अच्छा, यहां एक बात बताइए, 90 विद्यार्थियों की कक्षा में 80 विद्यार्थी बर्गर और पिज्जा पसंद करते थे, है ना? 80 विद्यार्थी बर्गर और पिज्जा पसंद करते थे, कितना स्टूडेंट है? 90। इसका मतलब अगर मैं टोटल माइनस 80 विद्यार्थी कर दूं तो मुझे पता चल जाएगा कि कितने नहीं पसंद करते। तो कौन? 90, 90 minus eighty which is equal to ten. Ten ऐसे लोग होंगे जो नहीं पसंद करते, ठीक है। और अगर वेन डायग्राम से करना हो तो इन सबको जोड़ के देखो तो क्या ये अस्सी आ रहा है? तो देखिए आठ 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 सोलह, सोलह और चार बीस, शून्य दो, दो तीन, तीन तीन छः, छः और दो आठ, बिल्कुल ये अस्सी है। सो मैं क्या करूंगा, मैं क्या करूंगा, ये जो टोटल है मतलब उनका सम माइनस कर दूंगा टोटल में से, दस, दस ऐसे लोग हैं जो बर्गर और पिज्जा दोनों पसंद नहीं करते। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक संख्या दो अंकों का योग, एक संख्या के दो अंकों का योग, मतलब ऐसे दो, एक ऐसी संख्या है जिसके दोनों अंकों का एक क्या है, दस है। यदि अंक आपस में बदल दिए जाते हैं तो उसका मान अठारह बढ़ जाता है। तो संख्या का पता लगाएं। इसको आपको ऑप्शन से करना है, कोई अपना दिमाग नहीं लगाना, ऑप्शन लगाना है। देखिए छियालीस है, अगर इसको मैं बदल दूं चौंसठ, क्या ये अठारह की बढ़ोतरी हो रही? बिल्कुल अठारह की बढ़ोतरी हो रही है, इसलिए मतलब नंबर कौन सा होगा, छियालीस ही होगा। ठीक है, बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बोल रहा है दो क्रमागत छूट बारह परसेंट और पांच परसेंट के समतुल्य एकल छूट कितने प्रतिशत का है? दोस्तों आपको फॉर्मूला पता है, ए प्लस बी, ये डिस्काउंट का केस है, कौन सा, सी ओ यू एन टी, कौन सा, सक्सेसिव, सक्सेसिव डिस्काउंट, एस डी का केस है। So A plus B minus A B into upon divide by hundred, ये होता है फॉर्मूला। ए की वैल्यू क्या है, बी की वैल्यू क्या है, पांच। सो बारह प्लस पांच माइनस पांच बार साठ divided by hundred which is equal to seventeen minus point zero, sorry point six, it's not zero, zero should not be here, it should be one second, it should be point six. So sixteen point four percentage, sixteen point four percentage, option number C. बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक समबाहु त्रिभुज एबीसी, समबाहु त्रिभुज मतलब तीनों साइड क्या सेम, समबाहु त्रिभुज एबीसी डीईएफ क्रमशः एबी, बीसी और सी एसी के मध्य बिंदु हैं। अच्छा नामकरण दे देता हूं, एबीसी, एबी का मध्य बिंदु कौन है, डी है। अच्छा बीसी का कौन है, ई है, और एसी का कौन है, एफ है। ठीक है, तो बोल रहे हैं तो चतुर्भुज बी ई एफ डी है ना, इसको क्या करना पड़ेगा, जोड़ना पड़ेगा। तो चतुर्भुज B E F D, B E F D, ये जो चतुर्भुज है, ये जो चतुर्भुज है, तो ये चतुर्भुज क्या है, ध्यान से देखिए तो क्या है, आपको खुद ही दिख जाएगा क्या है। क्या होगा ये, समांतर चतुर्भुज, मतलब इंग्लिश में पैरालेलोग्राम। क्या है ये, पैरेललोग्राम है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। 13,680 के तीन भागों में इस प्रकार विभाजित किया गया है कि पहला भाग तीसरे भाग का तीन बटे पांच और दूसरा भाग तीसरे भाग का अनुपात four is to nine, four is to seven है, तो पहला भाग कितना है? देखिए एक दो तीन, तीन नंबर है, ठीक है, सॉरी तीन भाग हैं। किस प्रकार विभाजित कर रहा है? पहला भाग तीसरे भाग का तीन बटे पांच है, पहला भाग तीसरे भाग का क्या है, तीन बटे पांच है, तो लिख दिया, ठीक है। और, और क्या बोल रहा है, दूसरा भाग, दूसरा भाग तथा तीसरे भाग का अनुपात फोर टू सेवन है, मतलब ये फोर टू सेवन है, ठीक है। अब यहां देखिए, क्या ये जो थर्ड भाग है यहाँ फाइव है और यहाँ थर्ड भाग सेवन है, लेकिन इन दोनों को तो सेम होना चाहिए क्योंकि ये दोनों सेम एंटिटी है। इसका मतलब यहां मैं क्या करूं, यहां मैं कलर चेंज कर लेता हूं, अच्छे समझ में आएगा। यहां मैं क्या करूं, इसको कर दूं मल्टीप्लाई बाय सेवन और इसको मैं कर दूं मल्टीप्लाई बाय फाइव, क्योंकि ये सेम है। अगर इसको मल्टीप्लाई बाय फाइव किया तो इसको भी मल्टीप्लाई बाय फाइव करना पड़ेगा, और अगर इसको मैंने मल्टीप्लाई बाय सेवन किया तो इसको भी मल्टीप्लाई बाय सेवन करना होगा। तो ये कितना हो जाएगा, तीन सता इक्कीस, और यहां कितना हो जाएगा बीस, और यहां कितना हो जाएगा पैंतीस। समझ में आ गया तीनों नंबर की कहानी। तो ये बोल रहा है कि इस रेशियो में, इस रेशियो में किसको बांट रहे हैं, इसको बांट रहे हैं, इसको बांट रहे हैं, है ना। सो किसका पूछा है, तो पहले भाग का कितना होगा, पहला भाग कितना है 21 है। सो 21 डिवाइडेड बाय, कलर चेंज कर लेता हूं, शायद दिक्कत हो रही होगी विजिबल में, 21 डिवाइडेड बाय टोटल कितना हुआ, ये, ये कितना हुआ, फोर्टी वन, फोर्टी वन और फोर्टी वन और थर्टी फाइव, मतलब six seventy six, seventy six multiply by तेरह हजार छह सौ अस्सी। ये कटेगा, बिल्कुल कटेगा। कितने से कटेगा, ये आपका कटेगा कितने से, वन, वन से हुआ, वन एट जीरो से कट जाएगा, एक सौ अस्सी से कट जाएगा। सो एक सौ अस्सी multiply by twenty one which is how much, three seven eight zero, तीन हजार सात सौ अस्सी, ऑप्शन नंबर ए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक मिश्र धातु के सोने और चांदी का भार का अनुपात सेवन इज टू थ्री है। सोना और चांदी क्या है, सेवनटीन इज टू थ्री है। यदि मिश्र धातु, मिश्र धातु में चांदी का वजन क्या है, दो बटे सात है, तो मिश्र धातु में सोने का वजन क्या है। देखिए तीन को दो, अगर दो बटे सात बनाना है तो क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई बाई जीरो पॉइंट नाइन कर दो। इसको भी क्या करूं, मल्टीप्लाई बाई जीरो पॉइंट नाइन कर दूं, तो इसका भी क्या पता चल जाएगा सोने का वजन। देखिए सेवन, नाइन सेवन जा थ्री, ऑप्शन में यूनिट में कौन सा है थ्री, एक ही है, ऑप्शन नंबर बी लगाओ, आगे बढ़ो, कुछ सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। यदि पांच कारों का क्रय मूल्य चार कारों के विक्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ या हानि का प्रतिशत कितना होगा। देखिए पांच कारों का क्रय मूल्य मतलब कॉस्ट प्राइस किसके बराबर, चार कारों के विक्रय मूल्य मतलब सेलिंग प्राइस के बराबर है। अच्छा एक बात बताइए, अगर मैं प्रॉफिट या लॉस निकालना चाहूं तो प्रॉफिट या लॉस कैसे निकालता हूं? उसने सेल कितने में किया और उसने कॉस्ट कितने में किया। अगर ये कॉस्ट उसने 100 में किया था और अगर उस 100 में खरीद के 110 में बेचता है, इसका मतलब 10% का प्रॉफिट हो जाता है। तो अगर मैं इस, इसको मैं नीचे ला देता हूं, ठीक है, और इसको मैं नीचे ला देता हूं यहां पे, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, S P upon C P is equal to हो जाएगा क्या, फाइव अपॉन फोर। देखिए तो कितने की बढ़ोतरी हुई, एक की बढ़ोतरी, किस पे, 4 पे, multiply by hundred for converting into percentage, so which is equal to twenty five percent का क्या लाभ, which is option number C. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का आखिरी क्वेश्चन है, प्रथम छह अभाज्य संख्याओं का मध्य ज्ञात करें। दोस्तों ये शायद क्वेश्चन hundred, hundred and two, hundred and three, ये शायद क्वेश्चन नंबर 104 है या 103 है। क्या है कि वो जो 100 वाला क्वेश्चन है वो तीन क्वेश्चन लगातार में है, है ना, टेबुलर फॉर्म में क्वेश्चन है, डीआई का क्वेश्चन है, तो इसलिए मैंने इसको दे दिया। अगले सेट में मैं उस तीनों क्वेश्चंस को एक साथ देना चाहता था, ठीक है। प्रथम छह अभाज्य संख्या का मध्य ज्ञात करें। सो पहला अभाज्य कौन सा है, दो, एक तो हो नहीं सकता, क्यों? अभाज्य होने के लिए एक वो खुद से जाना चाहिए और एक वन से जाना चाहिए, तो वन तो वन से खुद से जाएगा, लेकिन वन एक और किसी से जा ही नहीं पाएगा, तो अभाज्य कौन हो जाएगा सबसे पहले टू, क्योंकि टू वन से भी जाता है और वन, टू खुद से भी जाता है। उसके बाद तीन, उसके बाद पांच, उसके बाद सात, उसके बाद नौ तो नहीं है, ग्यारह, उसके बाद तेरह होगा क्या, एक दो तीन चार पांच छह, बिल्कुल होगा, डिवाइड बाई सिक्स, तो कितना हो गया, पांच पांच दस, सत्रह, सत्रह और ये अट्ठाईस, सत्रह और ग्यारह अट्ठाईस, अट्ठाईस और तेरह मतलब कितना हुआ ये एक, forty one, forty one divided by six, do we have option forty one divided by six, ठीक है, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी। तो दोस्तों ये हो गए 81 से लेकर 100 क्वेश्चंस पूरे। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए हो तो जरूर से जरूर जो टेलीग्राम चैनल है जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जिसका लिंक, उसको ज्वाइन कर लेना, इसका पीडीएफ आपको वहां पे मिल जाएगा। यार आप लोग वीडियोस देख रहे हैं लेकिन आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। सब्सक्राइबर की बहुत मतलब देख रहा हूं कि रेट सही नहीं हो रहा है, सब्सक्राइबर सही से नहीं आ रहे हैं। आप लोग वीडियो तो देखते हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन सब्सक्राइब भी तो करिए, है ना। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आ गया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना जरूर, सब्सक्राइब करना मत भूलना, जरूर कर लेना, ठीक है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and have a nice day.